भारत के सबसे लंबे नदी पुल अटल सेतु का उद्घाटन हो चुका है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। फ्रेंड्स, ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और ट्रेंडिंग है। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो फ्रेंड्स वो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। फ्रेंड्स, अगर आप ये पूरा वीडियो देख लेते हो आपका ये टॉपिक इसी वीडियो में कंप्लीट हो जाएगा। क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ आइडिया दे देता हूँ भारत के सबसे लंबे नदी पुल अटल सेतु के बारे में। पहला हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने महाराष्ट्र में भारत के सबसे लंबे समुद्री पुल मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक यानी कि अटल सेतु का उद्घाटन किया है। इस पुल इस पुल का नाम पूर्व प्रधानमंत्री और दिवंगत अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर रखा गया है। ये दुनिया का बारहवां सबसे लंबा समुद्री पुल है। इसका निर्माण कब शुरू किया गया था? 2016 में, और इसका उद्घाटन हो चुका है। और अगर हम डिटेल में समझें, 21.8 किलोमीटर लंबाई और 6 लेन वाले इस पुल का निर्माण 18,000 करोड़ की भारी लागत से किया गया है। यह पुल मुंबई के सेवरी से शुरू होता है और रायगढ़ जिले के उरण तालुका में न्हावा शेवा पर समाप्त होता है। इससे मुंबई और नवी मुंबई के बीच की दूरी घटकर केवल 20 मिनट रह गई है। पहले यह दूरी होती थी, पहले फ्रेंड्स जो समय लगता था ना मुंबई से नवी मुंबई जाने में वो दो घंटे का लगता था, अब लगेगा बीस मिनट। मैं आपको फ्रेंड्स सैटेलाइट इमेज से समझाता हूँ कि सैटेलाइट इमेज से ये जो भारत का सबसे लंबा नदी पुल है अटल सेतु, ये दिखने में कैसा है फ्रेंड्स। देखो ये है फ्रेंड्स अटल सेतु, ठीक है, सैटेलाइट इमेज है ये। और ये शुरू कहाँ से हो रही है? शुरू हो रही है मैंने आपको बताया था मुंबई के सेवरी से, ठीक है, और ये रायगढ़ जिले के उरण तालुका तक जा रही है, ठीक है। ये तो होगी फ्रेंड्स सैटेलाइट इमेज। और लंबाई कितनी है इसकी? इक्कीस दशमलव आठ किलोमीटर। एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जा सकता है, पूछा जाए कितने लेन का ये, छः लेन का है। इससे पहले असम में ब्रह्मपुत्र नदी पर डॉक्टर भूपेन हजारिका पुल भारत का सबसे लंबा पुल था, ठीक है। अब कौन सा हो गया? अटल सेतु हो गया है। और ये जो भूपेन हजारिका पुल है ना जो असम में ब्रह्मपुत्र नदी पर है, इसकी लंबाई हुआ करती थी नौ दशमलव एक पाँच किलोमीटर। भारत की कुछ अन्य पुल भी हम डिस्कस कर लेते हैं लगे हाथ। असम में ब्रह्मपुत्र नदी पर भूपेन हजारिका सेतु, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश पर, अरुणाचल प्रदेश में दिबांग दिबांग नदी पर दिबांग नदी पुल, बिहार में गंगा नदी पर महात्मा गांधी सेतु, महाराष्ट्र में माहिम खाड़ी पर बांद्रा वर्ली समुद्री लिंक, लिंक, असम में ब्रह्मपुत्र नदी पर बोगीबिल पुल। यह कुछ महत्वपूर्ण पुल जो कि एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। और फ्रेंड्स हम अटल सेतु से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो अब हम एमसीक्यू फॉर्म में डिस्कस करेंगे। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत का सबसे लंबा पुल कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अटल सेतु। अटल सेतु जो है ये वर्तमान में भारत का सबसे लंबा पुल है, ये आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, अटल सेतु किस राज्य में बना है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी महाराष्ट्र राज्य में बना है अटल सेतु। नेक्स्ट है, अटल सेतु किसको जोड़ता है? एग्जाम में क्वेश्चन आपसे डायरेक्टली पूछा जाएगा, तो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए दक्षिण मुंबई को नवी मुंबई से जोड़ता है अटल सेतु। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, अटल सेतु की लंबाई कितनी है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी इक्कीस दशमलव आठ किलोमीटर जो है ये अटल सेतु की लंबाई है, ये आपने ध्यान रखना है। और अगर हम डिटेल में समझें, इक्कीस दशमलव आठ किलोमीटर लंबा और छः लेन वाला है ये पुल, और यह सोलह दशमलव पाँच किलोमीटर जो है ये समुद्र के ऊपर है और लगभग पाँच दशमलव तीन किलोमीटर जो है ये ज़मीन पर बना है। ये भी आपको एक्स्ट्रा फैक्ट याद रखना है। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अटल सेतु की नींव कब रखी थी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वर्ष 2016 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अटल सेतु की नींव रखी थी।
अगला क्वेश्चन है हमारा, समुद्र पर बने भारत के सबसे लंबे पुल का उद्घाटन किसने किया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने समुद्र पर बने भारत के सबसे लंबे पुल अटल सेतु का उद्घाटन किया है। ऑप्शन मैं आपको बताना चाहता हूँ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 12 जनवरी 2024 को मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक यानी कि अटल सेतु का उद्घाटन किया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, अटल सेतु प्रोजेक्ट में कितने करोड़ रुपए खर्च हुए हैं? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अठारह हज़ार करोड़। अठारह हज़ार करोड़ की लागत आई है अटल सेतु प्रोजेक्ट में। नेक्स्ट है, मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक को और किस नाम से भी जाना जाता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अटल सेतु के नाम से। मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक को फ्रेंड्स अटल सेतु के नाम से भी जाना जाता है। अन्य नाम देख लेते हैं, मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक, ठीक है, अटल बिहारी वाजपेयी सेवारी नहवा शेवा अटल सेतु और अटल सेतु, ये तीन नाम हैं। और जो फेमस नाम हो गया है वो हो गया है अटल सेतु। नेक्स्ट है, किस पूर्व प्रधानमंत्री जी के नाम पर सेतु नाम रखा गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पे। अगर हम अटल बिहारी वाजपेयी जी के बारे में जानें तो आपको बताना चाहता हूँ, इनका जन्म हुआ था 25 दिसंबर 1924 को और इनका निधन कब हुआ है? 16 मई 2018 को, ठीक है। मतलब 25 दिसंबर 1924 को इनका जन्म हुआ है, निधन हुआ 16 अगस्त 2018 को मध्य प्रदेश राज्य में। और फ्रेंड्स आपको बताना चाहता हूँ, इनके जन्म दिवस के अवसर पे पर ही हर साल हमारे देश में सुशासन दिवस के रूप में मनाया जाता है। फ्रेंड्स अब तक ना नरेंद्र, जैसे नरेंद्र मोदी जी अब तक के सबसे बेस्ट प्रधानमंत्री रहे हैं, वैसे ही अटल बिहारी वाजपेयी जी भी बहुत ही बेस्ट प्रधानमंत्री थे, ठीक है। राजनीतिक करियर की शुरुआत भारतीय जनता पार्टी से की थी इन्होंने। दस बार लोकसभा, दो बार राज्यसभा में सांसद रहे हैं। देश के दसवें प्रधानमंत्री के रूप में इन्होंने शपथ ली है। उन्नीस सौ बानवे में पद्म विभूषण मिला इनको। उन्नीस सौ चौरानवे में लोकमान्य तिलक पुरस्कार मिला। 2015 में सर्वोच्च सम्मान, भारत का सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न इनको मिला है। देखो फ्रेंड्स, ये टॉपिक तो मैंने कंप्लीट करवा दिया, ठीक है। इसे मैंने एक टॉपिक आप सभी के लिए और इंक्लूड किया है, जिसमें कि फ्रेंड्स मैं आपको कुछ 20 से 25 क्वेश्चन करवाऊंगा। इंपॉर्टेंट ब्रिज ऑफ इंडिया, मतलब भारत के महत्वपूर्ण पुल, ठीक है। तो पहला है हमारा, पहला केबल रेल, पहला केबल स्टे रेल ब्रिज कौन सा है, रेलवे ब्रिज कौन सा है? आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी, अंजी खड्ड पुल। अंजी खड्ड पुल जो है ये पहला केबल स्टे रेलवे ब्रिज है भारत का। और फ्रेंड्स आपको बताना चाहता हूँ कि जो अंजी खड्ड पुल है ना, ये किस केंद्र शासित प्रदेश में है? जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में है। और किस नदी के ऊपर है? चिनाब नदी के ऊपर। ये एक्स्ट्रा फैक्ट आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारा, ढोला सादिया ब्रिज किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, असम। असम में स्थित है ढोला सादिया ब्रिज। फ्रेंड्स आपको बताना चाहता हूँ कि जो ढोला सादिया ब्रिज है ना, ये है लोहित नदी के ऊपर। आप और आप सभी को पता है कि जो लोहित नदी है ये किसकी सहायक नदी है? ये ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी है। नेक्स्ट है हमारा question, CDS general Bipin Rawat bridge किस राज्य में स्थित है? एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मार्क कर लीजिए। राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, गुजरात। भारत के गुजरात राज्य में CDS general Bipin Rawat bridge स्थित है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भूपेन हजारिका पुल को अन्य किस नाम से जाना जाता है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का option B, Dhola Sadiya bridge. Dhola Sadiya bridge के नाम से जाना जाता है भूपेन हजारिका पुल को। और मैंने आपको क्या बताया था फ्रेंड्स कि ये असम राज्य में है और लोहित नदी पर, जो कि ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी है, इस पर स्थित है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, न्यू जुआरी ब्रिज किस राज्य में स्थित है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, गोवा राज्य में स्थित है न्यू जुआरी ब्रिज।
नेक्स्ट है, दिबांग नदी पुल किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अरुणाचल प्रदेश में स्थित है दिबांग नदी पुल। अगला क्वेश्चन, भारत का सबसे लंबा रेल सड़क पुल कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बोगीबिल पुल। बोगीबिल ब्रिज जो है ये भारत का सबसे लंबा रेल सड़क पुल है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, महात्मा गांधी सेतु किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, बिहार राज्य में स्थित है महात्मा गांधी सेतु। अगला क्वेश्चन, बोगीबिल ब्रिज किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर है ऑप्शन ए, असम राज्य में स्थित है बोगीबिल ब्रिज। अगला क्वेश्चन, आरा छपरा ब्रिज किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, बिहार राज्य में स्थित है आरा छपरा ब्रिज। नेक्स्ट है, सबसे लंबा स्टील ब्रिज कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, महात्मा गांधी सेतु। महात्मा गांधी सेतु सबसे लंबा स्टील ब्रिज है। अगला क्वेश्चन है हमारा, चहलारी घाट ब्रिज किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उत्तर प्रदेश में स्थित है चहलारी घाट ब्रिज। अगला क्वेश्चन, बांद्रा वर्ली समुद्री लिंक किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, महाराष्ट्र राज्य में स्थित है बांद्रा वर्ली समुद्री लिंक। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, विक्रमशिला सेतु किस राज्य में स्थित है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, बिहार में स्थित है विक्रमशिला सेतु, ये आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारा, पहला वर्टिकल लिफ्ट रेलवे समुद्री पुल कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, नया पंबन ब्रिज। नया पंबन ब्रिज जो है ये पहला वर्टिकल लिफ्ट रेलवे समुद्री पुल है। नेक्स्ट है, वेम्बनाड रेल ब्रिज किस राज्य में स्थित है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, केरल में। केरल में स्थित है वेम्बनाड रेल ब्रिज। अगला क्वेश्चन है हमारा, दुर्गम चेरुवु केबल ब्रिज किस राज्य में स्थित है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, तेलंगाना। तेलंगाना में स्थित है दुर्गम चेरुवु केबल ब्रिज। अगला क्वेश्चन है हमारा, मोरबी ब्रिज किस राज्य में स्थित है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, गुजरात में स्थित है मोरबी ब्रिज। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, सियोम ब्रिज किस राज्य में स्थित है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में स्थित है सियोम ब्रिज।